येरी अगड़ पडो सने और बुल वाले माहा और तु यगड़ पडो सने और बुल वाले माहा और मुझे मंगलाचारी सुना दे और साथियां यूँ कहने लगे भगत सिंग और जाते जाते भगते सिंग के गीत खुशी के गाते जाते जाते भगते सिंग के गीत खुशी के गाते हेरी अगर पडो सने बुल वाले हाँ अगर पडो सने गुल वाले और मंगलाचारी सुना दे जाते जाते भगते सिंग के गीत खुशी के गाते जाते जाते भगते सिंग के गीत खुशी के गाते और पहली बात में धन्यवाद मेरी ही माता जी तुम्हें जारा देश कहेगा जीते जी बई जीते जी ना कोई ही लाले अब मा पैठे सहेगा और जीते जी बई जी ना कोई ही लाले अब मा पैठे सहेगा और इकुर्मा करूँ सरीरे वतने पे कुछ ना सेस नहेगा थोड़ी देर मा थोड़ी देर में देखनी ओ मेरा कैसा भेश रहेगा थोड़ी देर में देखनी ओ मेरा कैसा भेश रहेगा मेरा एक खुड सीना पढ़ है खुशी में या तो गोलों को बता दे जाते जाते भगते सिंगे गीद खुशी के गादे जाते जाते भगते सिंगे गीद खुशी के गादे ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ और देखे साथियों देश भक्ति किस बात पर खुशो करके भाई कानूराम नेता जी वो भी एक सेग रुपे से हमारा होसल आप जाई कर रहे हैं और देखे साथियों हमारे बहुत ही लोप्रिय नेता भाई परवीन गूजर दोसा जो अभी अभी सभासद चुने गए हैं मोधिन अगर से देखे साथियों कमाल कर दिया बारे दिन के शुनाओं में जिस नौजवान में आप सब को गोर्वामित किया हो सभासद चुन कर आए हो भाई दोक्तर बवनी गूजर जी के सबूतर क्या आप सब का बेटा है परवीन गूजर दोसा पान सो रुपे से हमारा होस्लाब जाई कर रहे हैं मैं चाहूंगा एक बार जोड़ दार ताली भाई परवीन गूजर के लिए हो जाए जोड़ दार ताली और देखे आदरने जितंदर जी क्योंकि साथियों फरमाईस महासे सत्माल दोसा जी की चल रही है आदरने जितंदर जी वो भी पान सो रुपे से हमारा होस्लाब जाई कर रहे हैं और देखे साथियों हमारे बहुत ही पैना शोथ हैं और साथियों वरिश शमास से भी भारत्य जन्ता पार्टी के बहुत ही कतवार नेता है महास्या सक्पाद दौसा जी के छोटे भाई आदने जगत सिंग नेता जी भाई जगत सिंग दौसा जी भाई वो भी 500 रुपे से हमें आशिपा दे रहे हैं एक बार जोरदार ताली भाई जगत सिंग दौसा के लिए जोरदार ताली आईए दूसरी बात में क्या बना रहा है और देखे साथियों भाई पप्पु भाटी जी खानपुर से भाई पप्पु भाटी खानपुर से वो भी देश भक्ति की इस बात पर खुसो करके 500 रुपे से हमारा हसला अफजाई कर रहे हैं इनके लिए भी एक बार जोड़दार ताली हो जाएं बहुत बहुत धनेवाद और देखे साथियों दूसरी बात में उस मा ने कहा के लाड़ ले चाहे तू कितना बना हो गया मेरा बालक है आज फासी के भंदे को देखकर कोई धर्द तो नहीं तो भगसीर कहते हैं मा दर्द की सिकायत क्या कभी मर्द किया करते हैं अर यो मा दर्द की सिकायत क्या कभी मर्द किया करते हैं हम तो वो मर्द हैं मा जो दर्द को खरीद लिया करते हैं कैसे कहता है मा जे भाव जी क्याना हुआ भाई जितंदर पाली जी सदसे जिला पंचात हस्तापुर 500 रुफे मुम्ताज भामवन जी कल्छीना से आदेने स्री मुम्ताज भामवन जी कल्छीना से वह भी 500 रुफे से हमारा होस्ना आप जाई कर रहे हैं और देखे साथियों दूसरी बात मैं अपनी मा से करें भवसी के मा चाहे दुनिया की कितनी बड़ी मुशीबत आजाए मैं तेरे दूद को नहीं लजाऊंगा मा मैंने तेरा दूद किया है मा तुने गर्व से फिलाया है इसलिए मैं उसको लजाने वाला नहीं हूँ क्या कहता है भाई भी एक से एक रुपे से हमारा होस्न आप जाई कर रहे हैं क्या नाम भीया कर दूसा दूसा में बड़े बड़े ट्राइकर रहते हैं जोरदार ताली हो जाए इनके लिए भी और देखिए पांचो रुपे आदने रामबीर जी मनावली से रामबीर जी मनावली दिल्ली पांचो रुपे नगत और ग्यारे से रुपे मंग से उतरते हैं भाई जोरदार ताली रामबीर जी के लिए जोरदार ताली बहुत भनेवाद और आईए क्या बताया तूसनी बात में साथियों हाँ और जननी मा तने जनम दिया ना तेरा दूद लजाऊँगा थोड़ा दिल अरी थोड़ा दिल मत करे मात में हसके फास इखाऊँगा और खुशी घनी मने आज देश की खातर प्राण गवाँगा उन्हें कह देना मैं मर के भी भारत आजाद कराऊँगा और पालकपण में सुना करूछ था आज गवाईगा और देखे साथियों भाई राहूल नमबरदार जी विश्णूली से भाई राहूल नमबरदार जी विश्णूली भाई वो भी पांच सो रुपे दे रहे हैं और भाई रामबीर जी पांचली से हर बीर जी पांचली से वो भी एक से रुपे से हमारा होसलाब जाई कर रहे हैं हम इन सब का पहुत को धनेवाद करते हैं और साथियों तीसरी बात को मैं मातर सकती बहना हूं आपको समर्पित कर रहा हूं बड़े ध्यान से सुनने की बात है क्योंकि अब तो भगत सिंग की बहना भी जेल में जाती है और अपने भाई भगत सिंग से कहती है कि लाड़ले भाई आज तुछ जह आज से चला जाएगा कल राखी का त्योहार है मैं भाई किसको कहूंगी मैं राखी किसको बांधूंगी तो भगत सिंग कहते हैं कि बहना क्या लगता है भाई चल्दिया फासी खाने के लिए अरी नहीं तेरा भाई जा रहा है आजादी को ब्याने के लिए घबरा नामत बह हो जाएगा गर्व उस दिन तुझ को इस भाई पर अपने अरी जिस दिन पूरे हो जाएंगे मेरी भारत मा के सपने बहना से क्या कहता है भगसिंग अरि मत ना रोवे बहन मेरी औरि मत ना रोवे पहन मेरी तु क्यों मन में घब राई राथी के दिन सपने में आवेगा तेरा भाई और जो मांगेगी सो त्यूंगा बई जो मांगेगी सो तुझे लाथी की बंधाई हसके कर दिके हसके कर दे बिदा आज मेरी हो जाती बनाई और लाखो है तेरे भाई देश में तुझे भारतमा बता आजे जाते जाते भगते सिंग के दीत खुशी के गाते अर जाते जाते वंगत सिल्किके जीत खुशी के गाले क्या बात है? प्रेमिशोताओं आखरी बात में बताया है क्योंकि ये बात हम लोग सहीदे आजम सर्तार भगसिंगी कर रहे हैं लेकिन आज के नौजवानों को देखिए कोई भी देश हित में या समाज हित में करकम होता है तो नौजवान दिखाई नहीं देते नौजवान मिलते तो हैं लेकिन सापिंग मॉल और विक्चर हॉल में दिखाई देते हैं एक सायर ने कहा है कि क्यों मरते हो बेवफा सदम के लिए साथियों क्यों मरते हो बेवफा सदम के लिए अरे दोगज जमी मिलेगी तेरे कफन के लिए मरना है तो मरिए इस प्यारे बतन के लिए फिर क्या है हर हसीन अपना दुपटा भाड़ देगी तेरे कफन के लिए आखिर में कैसे बताया औरी कितना सुंदर तकत सजा मात कितना सुंदर तकत सजा और केसी अजब भाड़ लगे अपनी मा से कह रहें सही दे आज़ा भाड़ सिंग के मा देखिये मेरे लिए कितना सुंदर तकत सजाया गया है और मा ये जो फासी का फंदा देख रही हो ये मुझे फूलों के जैसा हार लग रहा है हातों में जो हटपड़िया है मा धड़ी-धड़ी भरकी तो है लेकिन जो साधियों में कंगन बांधा जाता है मा उसके जैसा भाड़ लग रहा है लेकिन एक बात है माता जी यदि आज भारत मा खुशो कर कहती है के भगा सिंग मुझे दूले के जैसा लग रहा है बेटे तो मा मैं एक बार नहीं सो बार जनम लूँगा और इस देश के लिए सो बार इस मासी के भंदे को चूमने का काम करूँगा मा आखर मैं मा से क्या कहते हैं ओ हो हो है क्या बत और कितना सुन्दर तकत सजा मा कितना सुन्दर तकत सजा और केसी अजब हार लगे फांसी का ये तो फांसी का फंदा माता मुझे फूलो जैसा हार लगे और हाथ हा तकडी ना लगती मुझे जंगड जैसा भार लगे केहे भारत मा तूल है जैसा मेरा भगत्सी सरदार लगे के हे भारत मा दूल हे गे उर्टी कम नागरे वीरों का बैटी कम नागरे वीरों का जग में गुणगान करा थे जाते जाते भगते जिहिंग के दीद खुजी के गादे जाते जाते भगते शिंग के दीद खुजी के गादे जाते जाते भगते खुजी के गादे जगने कर दो रखने कर दो वाय कर दो तो झाले है